यानी कि मैंने तुम्हारे 140 मार्क्स, इसको ऐड करो, 140 मार्क्स तुम्हारे बढ़ गए भाई, 140, 140 मार्क्स बढ़ गए। कितने आते हैं उसके 60 मार्क्स, यानी कि तुम्हारा नेगेटिव का तो कोई चांस ही नहीं है। और तुम्हें कुछ भी नहीं आता है, तुम बस कुछ भी लगा के आ जाते हो, ए ए सब में, बी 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 सब में, सी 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 सब में, डी में। जो बच्चा ऐसे ही मुंह उठा के जा रहा है पेपर में, उस बच्चे के भी 20, 30, 40, 50, 60 ऐसे नंबर फिर भी आ जाने वाले हैं। गारंटी है कि तुम्हारे पॉजिटिव मार्क्स ही आएंगे, नेगेटिव कहीं से नहीं होने वाला है। हेलो एवरीवन, तो यार NEET 2021 का एग्जामिनेशन बहुत ही करीब आ चुका है और एग्जाम करीब आते ही हमारी एंग्जाइटी बढ़ने लग जाती है। ये नहीं समझ आता यार कि हम अपने मार्क्स को कैसे इंक्रीज कर सकें। अगर मेरे 150 नंबर आ रहे हैं तो उसमें मैं कुछ इंक्रीमेंट कर सकूं, या जितने भी आ रहे हैं उसमें मैं कुछ इंक्रीमेंट कर सकूं। तो इसीलिए हम सब आपके लिए लेकर आए हैं यार tukka trick, जो कि ऐसी tukka trick है, उस tukka trick के बाद आपके यार 100 नंबर आराम से बढ़ जाने वाले हैं NEET के अंदर, ठीक है, 100 मार्क्स। इसमें यह भी मैं बताऊंगा, अगर किसी बच्चे को 180 के 180 क्वेश्चन नहीं आते उसके लिए भी बात करेंगे। किसी बच्चे को 150 से 200 का आता है तो वो 250 से 300 कैसे पहुंचे, तो ये सारी बात करने वाले हैं। लेकिन आप वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि अगर आप स्किप करते हो तो ये जो ट्रिक है ये वर्क नहीं करने वाली है, और फिर जाकर के आप कमेंट सेक्शन में लिखोगे कि भैया ये तो मेरे ट्रिक काम नहीं की, अब मैं क्या करूं। तो इसीलिए यार पहले पूरी वीडियो देख लेना बिना स्किप किए, क्योंकि एक छोटा सा पॉइंट अगर मिस होता है तो ये ट्रिक वर्क नहीं करेगी। तो वीडियो को सो स्किप मत करना। लेकिन उससे पहले अगर आप सब नए हो इस चैनल पे तो इस चैनल को जाकर के भी सब्सक्राइब कर लेना। NEET 2021 के रिलेटेड हर चीज आपको इस चैनल पे मिल जाती है, सो मेक श्योर कि यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो यार अब ज्यादा भी बात नहीं करते हैं, अब चलते हैं हम मेन वीडियो की तरफ। सबसे पहले यार मैं एक डिस्क्लेमर दे देना चाहता हूं कि ये जो tukka trick है इसको कौन यूज करेगा और कैसे यूज करेगा, उसके बाद हम tukka trick की तरफ चलते हैं। सबसे पहली चीज बता देना चाहूंगा यार कि ये जो मैं पूरा tukka trick बताने वाला हूं, इस चीज को आपको पहले घर पे यूज करना है, 2-3 मॉक टेस्ट, 3-4 मॉक टेस्ट में यूज करना है। अगर ये आपके लिए हेल्पफुल हो रही है तभी जाकर के इसको मेन पेपर में यूज करना है, वरना इस चीज को यूज नहीं करना है। दूसरा, कौन से बच्चे को यार ये चीजें यूज करनी चाहिए? देखो, अगर आपके 500, 550, 450, 500 ऐसे नंबर आ रहे हैं 400 के अप्रॉक्स तक, तो आपको ये ट्रिक यूज नहीं करनी है। अगर आप सभी के 200, 150, 250 ऐसे नंबर बन रहे हैं तो जाकर के ये ट्रिक आपको यूज करनी है। तो यार अब हम ज़्यादा भी नहीं बताते हैं, मैंने डिस्क्लेमर आप सभी को दे दिया है, पहले इसको यूज करना, उसके बाद मेन पेपर में यूज करना है आपको, ठीक है। सो अब चलते हैं हम कि कैसे क्या पूरा एनालिसिस रहता है। पहले यार मैं बता देना चाहूँगा इसमें तुक्का हम क्यों लगा रहे हैं, सबसे मेन रीजन पहले ये बता देना चाहूँगा। पहले तो हम एग्जाम पैटर्न जान लेते हैं। फिजिक्स से हमारे 45 क्वेश्चंस बनते हैं, केमिस्ट्री से 45 क्वेश्चंस बनते हैं और बायो का पूरा मिला करके 90 क्वेश्चंस बन जाता है, ठीक है। टोटल हमारे पास 180 क्वेश्चंस होते हैं और ये 45, 45, 45 करके पूरे होते हैं और टोटल 180 क्वेश्चंस हुए हमारे सामने, ठीक है।
तो इसमें हम तुक्का लगा कैसे सकते हैं? तो किस कोई सा भी एग्जाम, जिस एग्जाम में प्रोबेबिलिटी यानी कि यार हमारा अगर प्लस फोर मार्क्स हमें एक क्वेश्चन का मिल रहा है, यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि एक क्वेश्चन अगर हम सही करते हैं तो हमें प्लस फोर मिलेगा, अगर हम उस क्वेश्चन को गलत करते हैं तो माइनस वन मिलेगा। इसमें हमारी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि हमारे आंसर सही होने के, तो इसीलिए हम इस चीज़ में यूज़ करते हैं। अगर किसी में भी ऐसा रहे कि प्लस फोर माइनस वन तो उसमें तुम तुक्का लगा सकते हो। तो ये चीज़ हमें क्लियर हो गई। इसके बाद आते हैं कि तुक्का लगाना कैसे है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे तो जो होते हैं वो क्या करेंगे, भाई ये आ गया हमारे सामने, ये कुछ क्वेश्चन हो गए, इसके बाद स्टार्ट हो जाएंगे, ये ए लगा देता हूँ, ये बी लगा देता हूँ, ये सी लगा देता हूँ, ये डी लगाता हूँ। ऐसे जो लगाओगे तुम्हारा लक खराब होगा, तो भाई बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव में चले जाओगे, हालत खराब हो जाएगी तुम्हारी। ऐसा चीज़ नहीं करना है। तुक्का लगा भी रहे हो, दिमाग लगा करके तुक्का लगाया जाता है, ऐसे तुक्का नहीं लगाया जाता। अब चलते हैं हम, देखो ये जो मैं अभी ट्रिक बता रहा हूं, अभी अलग-अलग सिनेरियो भी लेंगे। ये सिनेरियो ऐसा है कि मान लो फिजिक्स, केमिस्ट्री और हमारा बायो में, ठीक है, फिजिक्स में हमारे 45 क्वेश्चंस है टोटल, फिजिक्स में टोटल क्वेश्चंस कितने हैं 45, ऐसी केमिस्ट्री में 45 और हमारे बायोलॉजी में 90 क्वेश्चंस। ये चीज़ें क्लियर है, ठीक है। 45 क्वेश्चंस है, तो मैं क्या लेकर के चल रहा हूं यार कि फिजिक्स में जो भी बच्चा है वो 10 क्वेश्चन तो कर ले जाएगा, या केमिस्ट्री हो सकता है या वो उसका बायो हो सकता है, ठीक है। तो फिजिक्स में अगर वो 10 क्वेश्चंस कर लेता है, कितने कर लेता है, 10 क्वेश्चंस उसके करेक्ट होने चाहिए, जो कि उसे कंफर्म होना चाहिए कि हाँ ये 10 क्वेश्चन तो मेरे पक्का सही है, ठीक है। उसके बाद जाकर के इस ट्रिक को इस्तेमाल करना है। बच गए कितने पास हमारे पास क्वेश्चन, यानी कि रिमेनिंग हमारे पास क्वेश्चंस कितने बच गए हैं, 35 क्वेश्चंस बच गए हैं, ठीक है। एक चीज मैं आप सभी को बता देना चाहूंगा कि कोई सा भी एग्जामिनेशन होता है तो जो एनटीए है या कोई भी जो एग्जाम कंडक्ट कर रहा है वो क्या कोशिश करता है कि जितने भी हमारे पास ऑप्शंस हैं उन सभी को बराबर रखने की कोशिश करता है, ठीक है। कभी कभार होता है कि कुछ ऑप्शंस को ज़्यादा रख देता है थोड़ा बहुत के सिनेरियोज में, लेकिन ज़्यादातर क्या रखा जाता है कि सबको इक्वल वेटेज रखा जाता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं बात करूं, अगर फिजिक्स में हमारे 45 क्वेश्चंस हैं तो अगर मैं ए ऑप्शन की बात करूं तो ए भी वो क्या करेंगे, 11 क्वेश्चन को रखने की कोशिश करेंगे, बी भी 11, सी भी 11 और डी 11 नहीं मान लो 12 रखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ये सिनेरियो कुछ भी हो सकता है कि हमारा बी 12 हो जाए, ए 12 हो जाए, सी, तो ये टोटल कितने हो गए 45 क्वेश्चन, यानी कि ये ऑप्शंस हो गए ए बी सी डी, ये हमारे पास ऑप्शंस हो गए। तो कोशिश क्या करेंगे इस पैटर्न में रखने की, ठीक है। अब देखो अगर ये पैटर्न देखो, कभी कभार हमारा सिनेरियो एक ये सिनेरियो हो गया, हम इसमें भी देखेंगे एक सिनेरियो ये भी हो सकता है कि ए ऑप्शन हमारे पास 15 हो, बी ऑप्शन हमारे पास क्या हो, द, क्या नाम है हमारे पास अगर ए, ए, 10 हो ऑप्शंस, ठीक है, और उसके बाद सी ऑप्शंस हमारे पास कितने हो, मान लो 10 है, ठीक है, उसके बाद जाकर कितने हो गए 35, और हमारे पास डी ऑप्शन जो हो वो कितने हो और 10।
तो हमारे पास डी ऑप्शन भी 10 हो, तो ऐसा सिनेरियो भी हो सकता है कि ए 15 हो, ठीक है, तो 10, 20, 30, 40 और 45, ठीक है। तो ऐसा सिनेरियो, तो हम दोनों सिनेरियो में देखने जाएंगे अभी, ठीक है, दोनों सिनेरियो चेक करेंगे। चलो ये हमारे सामने चीजें आ गई। अब देखो 10 क्वेश्चंस तुमने जो सही किए, ठीक है, फिजिक्स में की अभी बात कर रहे हैं, ऐसी केमिस्ट्री और बायो में भी चलेंगे। फिजिक्स में मान लो तुमने 10 क्वेश्चन सही किए, तो उन 10 क्वेश्चन में मान लो ये सारे तुम्हारे क्वेश्चंस हैं जिनका तुम ऑप्शंस तुम्हारे क्या क्या आ रखे हैं। देखो फर्स्ट क्वेश्चन तुमने किया उसका ऑप्शन ए आया, थर्ड क्वेश्चन तुमने बी किया उसका बी आया, ऐसी फिफ्थ का सिक्स्थ का, यानी कि तुम्हें क्या करना है, जो पेपर आएगा तुम्हारे पास रफ उसमें लिखना है कि मेरे ए ऑप्शन कितने हो चुके हैं, एक कितनी बार आया ए ऑप्शन, देखो ए ऑप्शन कितनी बार आया, एक बार, दो बार, तीन बार, ठीक है। तो ए ऑप्शन हमारे पास आए हैं 3 टाइम्स, ठीक है। उसके बाद बी ऑप्शन लिखोगे, तुम्हारे पेपर जो तुमने 10 क्वेश्चन करेक्ट किए हैं, ठीक है, वो करेक्ट होने चाहिए। तो जो बी ऑप्शन है, बी ऑप्शन तुम्हारे कितने सही हैं, मतलब एक दो, दो बार आया हमारा बी ऑप्शन, चलो ठीक है। सी ऑप्शन हमारे पास कितनी बार आया है, एक दो तीन चार, चार बार आ चुका है सी ऑप्शन। और डी ऑप्शन हमारे पास कितनी बार आया है, बस एक बार, ठीक है। तो तुमने सारे ऑप्शंस लिखे कि ए मेरा 3 बार आ रहा है, बी मेरा 2 बार आ रहा है, सी मेरा 4 बार आ रहा है और डी मेरा 1 बार आ रहा है। ये तुमने चारों चीजें लिख ली। इसके बाद क्या करना है, मैंने अभी बताया कि वेटेज सबका इक्वल रखा जाता है, तो यानी कि मेरे जो डी ऑप्शन है वो सबसे कम बार आया है। क्या है, डी ऑप्शन मेरा सबसे कम बार आया है, यानी कि भाई जो जितने तुम्हारे 35 क्वेश्चंस बच गए उसमें एक बार ही डी आया है, तो उसमें और कितने डी बच गए हैं, अगर ये सिनेरियो हम देखते हैं कितने डी बच गए, 11 डी अभी भी बचे हुए हैं, यानी कि 11 आंसर्स हमारे अभी भी ठीक होने बाकी हैं, ठीक है। तो क्या होगा, अगर मैं डी सब पे मार दूंगा तुक्का, यानी कि जितने भी ऑप्शंस हैं इन सभी में D D D D D D, जो फिजिक्स है सारे में डी मैंने भर दिया, ठीक है, फिजिक्स वाले में सब में डी कर दिया, तो मेरे कितने सही हो जाएंगे, 11 सही हो जाएंगे। यानी कि यहां देखो सिनेरियो, यानी कि मेरे प्लस पॉजिटिव मार्क्स कितने आएंगे, 11 सही हुए तो 11 इंटू कितना हो जाएगा, इलेवन इंटू फोर, तो कितने हो गए 44 मार्क्स, ठीक है। चलो 44 मार्क्स। अब मेरे गलत भी तो होंगे, तो 35 में से 11 गलत, मतलब 11 सही हुए, तो कितने गलत हुए हमारे, 24 क्वेश्चंस हमारे गलत हो जाते हैं। कितने क्वेश्चंस गलत हो गए हमारे, 24 क्वेश्चंस गलत हो गए। 24 गलत हो गए तो हमारी नेगेटिव मार्किंग भी होगी, यानी कि 24 हमें माइनस भी करना पड़ेगा, तो 4 4 0 और क्या बचा 20, यानी कि 20 मार्क्स मेरे फिजिक्स के अंदर बढ़ गए हैं अगर इक्वल वेटेज रहता है तो। 20 मार्क्स फिजिक्स में बढ़े। ऐसे ही तुम सोचो कि तुम्हारे केमिस्ट्री में भी बढ़े और बायो में भी बढ़े, तो केमिस्ट्री में बढ़ेंगे तो कितने हो जाएंगे 20, और बायो में 90 क्वेश्चन होते हैं तो कितने हो जाएंगे 40, यानी कि 80 मार्क्स तो तुम्हारे मैंने यहीं बढ़ा दिए, ठीक है।
80 मार्क्स तो तुम्हारे यहीं बढ़ गए, ठीक है। तो ये एक सिनेरियो रह सकता है कि ऐसा वाला। अब देखो इससे बुरे भी सिनेरियोज हो सकते हैं। मैं पहले एक बार सबसे बुरा सिनेरियो जो हो सकता है उसका डिस्कशन कर लेते हैं कि सबसे बुरा सिनेरियो क्या हो सकता है। देखो सबसे बुरा सिनेरियो हमारे पास क्या रह सकता है कि मान लो कि डी ऑप्शन हमारे पास मान लो होता एक बार को आठ ही बार होता डी ऑप्शन, ठीक है, डी ऑप्शन आठ बार होता, ए ऑप्शन हमारे पास पंद्रह बार होता और उसके बाद जाकर के दस बार हमारा होता बी ऑप्शन, तो कितने हो गए दस, बीस एंड पच्चीस, अब पच्चीस और आठ तैंतीस, तैंतीस और कितने ऑप्शंस बच गए हमारे पास सात पाँच बारह, तो ये हमारे पास मान लो होते बारह, ठीक है। तो मैंने डी तुमने मान लिया, सबसे घटिया सिनेरियो है ये, ठीक है, कि डी ऑप्शन बहुत ही कम आए थे, मैंने इसमें तुक्का मार दिया, तो हमारे कितने सही होते आठ, आठ में, आठ में से हमारा एक ऑप्शन बार आ चुका है यानी कि सात, तो सेवन फोर जा कितना होता है भाई ट्वेंटी एट, सेवन फोर जा, चलो इस सिनेरियो की बात कर रहे हैं अभी हम, ये सिनेरियो हो चुका। इस वाले सिनेरियो में हमारे देखो आठ ही सही होते, मैंने गलत कर दिया, मैंने तुक्का गलत लगाया, बहुत बेकार सिनेरियो किया, या आठ ही ऑप्शन थे, मैंने क्या किया इसमें से एक ऑप्शन एक बार आ रखा है तो सेवन सही होते, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, इसमें से अब मेरे अब देखो थर्टी फाइव में से सेवन माइनस कर देंगे हम, थर्टी फाइव में से कितने माइनस कर देंगे सेवन हमने माइनस कर दिए, कितने हो गए माइनस, यानी कि माइनस में मेरे कितने जाएंगे ट्वेंटी एट। यानी कि अगर एक बार को तुम्हारा बहुत ही घटिया सिनेरियो हो जाता है, बहुत ही बेकार सीन बन जाता है, तो भी तुम्हारा नेगेटिव तो कहीं बनेगा ही नहीं, ठीक है, तब भी तुम्हारा क्या होगा नेगेटिव तो जाएगा ही नहीं। तो ये समझ आ गया ना कि इस tukka trick से नेगेटिव में मार्क्स तो कभी जाने ही वाले नहीं है, ठीक है। यार अब अगला सिनेरियो दिखाता हूं कि जिसमें बहुत ही ज्यादा मार्क्स बन सकते हैं, और एक और सिनेरियो, हम चार सिनेरियो देख रहे हैं, एक और सिनेरियो होगा जिस सिनेरियो में यार तुम्हें कुछ नहीं आता, एक सौ अस्सी के एक सौ अस्सी क्वेश्चन नहीं आते हैं, फिर क्या तुम्हारे साथ हो सकता है। एक सिनेरियो जिसमें बहुत ही बढ़िया हो सकता है, क्या हो सकता है बहुत बढ़िया। चलो मान लो तुमने ये किए, ठीक है, ये वाले तुमने क्वेश्चंस किए, ऑप्शंस तुमने, तुम्हारे क्या ऑप्शंस आ रहे हैं, मान लो ऑप्शन हमारा ए, ए ऑप्शन हमारा मान लो एक बार आया है, ठीक है, बी ऑप्शन हमारे पास मान लो चार बार आ रखे हैं, दस क्वेश्चन सही होने हैं, ठीक है, पाँच और तीन और दो, ठीक है, ऐसे तुम्हारे पास ऑप्शंस आए, तुमने दस क्वेश्चन किए, उन दस क्वेश्चनों में से ए तुम्हारा एक बार आया, बी तुम्हारा चार बार आया, सी तुम्हारा तीन बार आया और डी तुम्हारा दो बार आया। जो ऑफिशियल आंसर किया उसमें ये दे रखा है हमें आंसर, ये वाला आंसर दे रखा है कि भाई ए पंद्रह बार आ रहा है, बी हमारा दस बार आ रहा है, सी हमारा दस बार आ रहा है, डी हमारा दस बार आ रहा है, ऐसा सिनेरियो है, ठीक है। तो इस टाइम पे तुम्हारे साथ क्या होगा, ए तुम्हारा कितनी बार आया है, एक बार आया है, ए तुम्हारा कितनी बार आया है, एक बार आया है। तो अब कितने ऑप्शंस अभी बचे हुए हैं, चौदह ऑप्शंस अभी भी बचे हुए हैं जो सही होंगे, यानी कि हमारे सही होने वाले हैं। तो फोर्टीन फोर जा कितना होता है भाई, फिफ्टी सिक्स, फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स, पैंतीस में से मतलब फोर्टीन सही हुए और हमारे कितने गलत हो गए, पैंतीस में जब फोर्टीन सही है तो इक्कीस गलत हो गए, तो ट्वेंटी वन गलत भी हुए, तो ट्वेंटी वन हमें क्या करना पड़ेगा, माइनस भी करना पड़ेगा, तो बचा क्या यहाँ फाइव और थ्री, यानी कि थर्टी फाइव मार्क्स एक में बढ़ रहे हैं। और चार का सोचोगे यानी कि 35 मान लो इसमें बढ़े तुम्हारे फिजिक्स में, 35 तुम्हारे केमिस्ट्री में बढ़े और बायो में 70 मार्क्स बढ़े। तो यानी कि मैंने तुम्हारे 140 मार्क्स, इसको ऐड करो, 140 मार्क्स तुम्हारे बढ़ गए भाई, 140, 140 मार्क्स बढ़ गए, जो बहुत ही अच्छा सिनेरियो हो सकता है। यानी कि अगर तुम्हारे, मैं बताऊं तो मान लो तुम यार 200 स्कोर कर रहे थे, तो भाई 140 अगर बढ़ जाएंगे तुम्हारे, तो सोच रहे हो कितने हो गए तुम्हारे स्कोर, भाई क्या ही कहूँ, 340 मार्क्स हो गए स्कोर तुम्हारा, ठीक है। तो इतना ज़्यादा अच्छा भी हो सकता है। और सबसे बुरा सिनेरियो भी बता दिया मैंने कि जीरो मार्क्स भी आ सकते हैं, मतलब नेगेटिव में कभी नहीं जाने वाले हो। और जो मेनली नॉर्मल जो सिनेरियो रहेगा उसमें तुम्हारे 80 टू 100 के बीच में आराम से नंबर तुम बढ़ा ले जाने वाले हो। उसके बाद अब लास्ट सिनेरियो मैं दिखाने वाला हूं, जो ऐसा सिनेरियो जिसमें बच्चे ने कुछ नहीं पढ़ा, 180 के 180 नंबर तुक्का मारने वाला है, तब उसके कितने नंबर बढ़ेंगे, तब भी नेगेटिव नहीं जाएगा, तब कितने बढ़ेंगे, चलो ये देखते हैं। देखो क्या सिनेरियो हो सकता है कि उस बच्चे को कुछ भी नहीं आता है, तो वो क्या करेगा, मान लो उसके जो ऑफिशियल आंसर किया उसमें 45 सही हो रहे हैं, यहाँ पे ए 45 बार आना है, बी 50 बार आना है, सी 40 बार आना है, डी 45 बार आना है, ऐसा सिनेरियो है। तो उसके साथ क्या होगा, सबसे बुरा, मतलब 180 में से कुछ नहीं आता, सब में तुक्का वही मारना है, तो वो क्या करेगा, सी ऑप्शन मान लो उसने सब में तुक्का लगा दिया, मैं देख रहा हूं कि सबसे कम ऑप्शन बार आया है, इसको मैं लगा देता हूं, ठीक है। वैसे अगर वो बी लगाएगा तो उसके ज़्यादा आएंगे, लेकिन मैं घटिया सिचुएशन लेके चल रहा हूं ना, तो सी लगाएगा। सी लगाएगा तो क्या होगा, 40, यानी कि 40 मार्क्स, 40 उसके सही होने वाले हैं, 40 सही होने वाले हैं, यानी कि 40 इंटू फोर कितना हो जाएगा भाई, फोर फोर जा सिक्सटी, वन सिक्सटी मार्क्स, ठीक है, 160 मार्क्स उसका ठीक हुए। अब देखो गलत कितने हुए, 50 और 90, 140, ठीक है। तो 140 उसके गलत भी हुए, कितने हो जाएंगे, माइनस वन फोर्टी, यानी कि उसके 140 गलत हो गए, फिर भी 20 मार्क्स उसके प्लस में आने वाले हैं, ठीक है, फिर भी 20 मार्क्स वो प्लस कर जाएगा। गलती से अगर वो 50 वाला करता सीन, मान लो वो 50 वाला लगाता तो क्या होता है, 50 इंटू फोर कितने हो जाते हैं उसके, फाइव फोर या ट्वेंटी, दो सौ नंबर, उसमें से एक सौ साठ, हाँ, एक सौ चालीस जाता तो भी कितने आते हैं उसके 60 मार्क्स, यानी कि तुम्हारा नेगेटिव का तो कोई चांस ही नहीं है। और तुम्हें कुछ भी नहीं आता है, तुम बस कुछ भी लगा के आ जाते हो, ए ए सब में, बी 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 सब में, सी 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 सब में, डी में, जो बच्चा ऐसे ही मुंह उठा के जा रहा है पेपर में, उस बच्चे के भी 20, 30, 40, 50, 60 ऐसे नंबर फिर भी आ जाने वाले हैं। तो यार ये tukka trick बहुत ही एनालिसिस करके, बहुत सारे मॉक टेस्टों में देख करके तब बना था, और इसमें गारंटी है कि तुम्हारे पॉजिटिव मार्क्स ही आएंगे, नेगेटिव कहीं से नहीं होने वाला है। तो इसको तुम ट्राई करो पहले मॉक टेस्ट में, देन जाकर के इसको मेन एग्जाम में ट्राई करना, और ये पक्का तुम्हारे लिए हेल्पफुल होने वाली है। कमेंट सेक्शन में जाकर के तुम हमें बताना कि यार हेल्पफुल हुई तुम्हारे लिए, नहीं हुई।